तो देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को अगर देखोगे बेसिकली तो ये इधर जो कॉलम है वो एक्स टी का ग्राफ है और इधर वी टी का ग्राफ है। तो एक्स टी से डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ से वेलोसिटी के बारे में हमें प्रिडिक्शन करना है। तो आसान सवाल है ये। सबसे पहले तुम्हें ये बात पता होना चाहिए कि जो डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ है उससे वेलोसिटी कैसे निकलती है। तो डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ से जो जो स्लोप होता है, स्लोप वो क्या होता है, वेलोसिटी देता है। Slope tan theta is equal to वो देता है वेलोसिटी we और that is d x over d t. तो पहले वाले ग्राफ की बात करो, ए वाले ग्राफ की बात करोगे तो d x over d t जो स्लोप है वो स्लोप बाई इंक्रीज हो रहा है, देख रहे हो यहाँ से तुम देखोगे ये वाला ऐसे स्लोप बढ़ रहा है भाई, और बढ़ते बढ़ते ये स्लोप कितना हो जाएगा 90, आ रहा समझ में। तो यहाँ से स्लोप इंक्रीज हो रहा है, तो अगर ये स्लोप इंक्रीज हो रहा है और साथ साथ अगर स्लोप इंक्रीज हो रहा है तो इसका मतलब स्पीड भी इंक्रीज हो रहा होगा, और ये स्पीड पॉजिटिव है, ठीक है, पॉजिटिव होके इंक्रीज हो रहा है स्पीड, तो पॉजिटिव होके इंक्रीज हो रहा है स्पीड, तो सिर्फ देखो इसमें तो स्पीड कांस्टेंट है, इसमें भी कांस्टेंट है, और इसमें तुम देखोगे स्पीड की वैल्यू डिक्रीज हो रही है जो कि निगेटिव भी है। मतलब ये हुआ ए का अपना सेकेंड मैच कर गया, द ए पार्ट का अपना सेकेंड मैच कर गया। चलो बी पार्ट की बात करो तो बी अगर बी पार्ट की बात करोगे तो बी पार्ट में क्या प्रॉब्लम है, तो बी पार्ट का अगर तुम देखोगे यहाँ से तो स्लोप धीरे धीरे क्या हुआ भाई, यहाँ पे स्लोप कितना था, थीटा 90 था स्लोप, और धीरे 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 स्लोप डिक्रीज हो रहा है, ये लाइन ऐसे हो रही है, समझ रहे हो, एक्स एक्सिस के पैरेलल हो रही है, नहीं आ रहा समझ में, तो ये लाइन एक्स एक्सिस के पैरेलल हो रही है। तो तुम देखोगे जो बी पार्ट है और स्लोप ऐसे स्ट्रेट लाइन ऐसे हो रही है, एक्स एक्सिस के पैरेलल हो रही है, तो इसका जो स्लोप है बी पार्ट का वो डिक्रीज हो रहा है, मतलब d v over d x over d t जो स्लोप है, d x over d t की स्लोप की बात अगर करोगे, ये यहाँ से स्लोप, हम्म, स्लोप जो d x over d t जो स्लोप है उसकी वैल्यू ही डिक्रीज हो रही है, और लॉन्ग इनफाइनाइट टाइम बाद जो स्लोप है टेन थीटा वो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो स्पीड क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। स्लोप डिक्रीज हो रहा है, स्पीड डिक्रीज हो रहा है, साथ साथ स्पीड क्या है, निगेटिव भी है, तो निगेटिव क्योंकि स्लोप निगेटिव है भाई, जब टेंजेंट बनाओगे यहाँ पे किसी भी पॉइंट पे टेंजेंट बनाओगे, ये टेंजेंट, तो स्लोप आपको देखने तो आता होगा ना, तो ये एंगल क्या स्लोप है, तो इसका मतलब ये हुआ निगेटिव हो के स्पीड कम होगी, तो फर्स्ट ऑप्शन नहीं हो सकता, सेकंड नहीं हो सकता, मतलब ये हुआ फोर्थ इसका सही है। फोर्थ वाले में देख रहे हो स्पीड कम हो रही है, निगेटिव होके कम हो रही है और फाइनली जीरो हो गई है इस टाइप से। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो मैचिंग आया वो फोर्थ ऑप्शन इसका फोर्थ से मैच किया। अब बात करते हैं इसको सी की, इसका सी रख लो, तो सी की मैचिंग कराओ, तो सी में again d x over d t अगर देखोगे फर्स्ट, फर्स्ट हाफ के लिए, फर्स्ट हाफ, तो फर्स्ट हाफ में देखोगे स्लोप क्या है, d x over d t positive है, तो स्पीड क्या आ जाएगी, पॉजिटिव। इसका मतलब अगर स्पीड पॉजिटिव है तो टेन थीटा की वैल्यू भी क्या है भाई, पॉजिटिव है, थीटा लेस देन 90 है, स्लोप लेस देन 90 है। तो ये सब बहुत बेसिक बात है, आपको होना आना चाहिए। तो यहाँ से देखोगे ये वाला, ये वाली लाइन देख रहे हो, ये एंगल, ये एंगल फर्स्ट हाफ के लिए लेस देन 90 है, तो स्लोप क्या है, ये वाली जो स्लोप है वो एक्यूट है, थीटा पॉजिटिव है तो स्लोप पॉजिटिव है, स्पीड पॉजिटिव है। उसके बाद इस, इस वाली लाइन के लिए अगर देखोगे, इस वाली लाइन के लिए, तो इसके लाइन, इसके लिए तो स्लोप क्या है, निगेटिव है यार, तो स्पीड भी क्या है, निगेटिव है। आया समझ में? तो सेकेंड हाफ में इसी, इसी प्रॉब्लम में अगर सेकेंड हाफ में जाओगे, सेकेंड हाफ, तो सेकेंड हाफ में स्पीड आ जाएगी negative but constant, but d x over d t, हाँ d x over d t की जो वैल्यू है स्पीड है और जो कि कांस्टेंट है, और वो क्या है, निगेटिव है। तो पहले हाफ में कांस्टेंट है और निगेटिव है और पॉजिटिव है, दूसरे हाफ में कांस्टेंट है और निगेटिव है, मतलब ये है सी का थर्ड के साथ ही मैच कर गया। फोर्थ ये डी देखो, तो डी पार्ट में अगर देखोगे तो ये, ये हाँ ये मैं इसको मैं डी कर लो, तो डी पार्ट अगर देखोगे, ये मिस प्रिंटिंग है, तो ये डी पार्ट, तो डी पार्ट अगर देखोगे तो ये जो स्लोप है that is simply straight line, एक कांस्टेंट है, तो d x over d t की जो वैल्यू है वो क्या है, टेन थीटा है, और ये क्या है, स्पीड है, और ये क्या है भाई, कांस्टेंट है, कभी चेंज ही नहीं हो सकता। मतलब एक स्ट्रेट लाइन आएगी जो हमेशा कांस्टेंट होगी, ठीक है। तो स्ट्रेट लाइन हमेशा कांस्टेंट मतलब फर्स्ट ऑप्शन इसके साथ मैच कर गया, मतलब फोर्थ का फर्स्ट मैच कर गया। तो एग्जाम में आपको इतना नहीं करना है। देखो एग्जाम में आप पहला पार्ट, पहला पार्ट करते तो आपको ये बात पता चल जाता कि भाई कौन सही होने वाला है। तो जैसे ही मैंने पहला पार्ट किया तो ए का सेकंड के साथ मैच कर रहा, तो ए का सेकंड के साथ मैच कर रहा, मतलब या तो ये सही होता या तो ये सही होता, ये गलत है, ये गलत है। बी का फोर्थ के साथ मैच कर रहा, मतलब ए ऑप्शन सही है और ये थर्ड गलत है, ये सारे गलत है। Thanks for watching this video.